हालो अब्रीबन स्वागत है आप सभी का मेरे चानल दिवाइन चारो में कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ सब हैपी होंगे पॉस्टिफ फील कर रहे होंगे पॉस्टिफ सोच रहे होंगे आप के पार्टनर की मन की भावना बहुं है जो हम सबस्का अल्रेडी बड़े पुरान इसे हो चुके और शुरुआत से हैं तो यार थैंकिस हो मच इतना प्यार देने के लिए पीगे ऐसे चले शुरू करते हैं लेके प्रभु का नाम उनके लिए बताएं उनके पार्टनर के मन की सची भावना है उनके मन में मन की सची भावना का मतलब समझते हो यह उनके इंटेंशन होते हैं इरादे सचे इरादे होते हैं उनके मन की सची भावना है इसलिए feelings और इरादों में confused नहीं हो ना feelings होता है जो भावनाय मन में चल रही है कि वह मलब thinking जो thought होता है और जो भावनाय मन की सची भावनाय या intentions जो होते है उसका मतलब यह होता है कि वो इरादा क्या रखते हैं आपके लिए और नेक इरादे हैं बुरे इरादे हैं खयाल कैसे हैं उनके तो यह clear रखना mindset में confused मुझे बता है मेरी viewers के लिए उनके partner के मन की सची भावनाय बता है आपके partner काफी जादा मुझे से दिखाई दे रहा है कि पिछले कुछ टाइम से काफी जादा low feel कर रहे हैं काफी low मतलब किसी तरीके की ऐसी energy जिसमें उनको बहुत जादा या तो बिनावजा रोना आ रहा है या बिनावजा बहुत चिचड़ा heart मैसूस हो रही है और ये चिचचड़ा heart मुझे सब ही दिखाई दे रहे है कि बहुत जादा इनके life में या तो बहुत जादा काम बढ़ गया है ये बहुत जादा वेले हो गए है इस तरीके की energy है या तो ये बहुत completely वेले वेली हुई है या तो ये बहुत जादा अपना काम बढ़ा चुके है क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे किसी stress से या burden से ये खुद को बहुत low feel कर रहे है और ये जब जब low feel करते हैं जब जब आपके partner बहुत साथा खुद को emotionally upset या बहुत साथा burden feel करते है तो इनको अपकी यादा आती है जब तकलीफ हो तो नानी की या रहती है, तो इस तरा के एनरजी है कि आप एक द्गाना ब नानी हो इनके लिए जिनकी या दिनको तकलीफ होने पर आती है यह एकते, पिछले कुछ दिनों से आपको बहुत जाबा मिस कर रहे हैं यह पिछले कुछ दिन मुझे से लग रहा है, या तो पांच दिन हो सकते हैं, या पांच महीने हो सकते हैं, या हो सकता है कि जुन के मन से start, January, February, March, April, May, June, ओके, नहीं, फिफ्ट मन, मैं से, मैं से मिस कर रहे हैं आपको, क्यों कि फिफ्ट में को दिख रहा है, तो या तो यह म मैं से मिस कर रहे हैं, आपको बहुत जादा, मैं मन से बहुत जादा मिस कर रहे हैं, और इनके एनर की एक चीज़ बड़ी मुझे शॉकिंग लगी है, जब मैं गीन रही थी तो मुझे रिलाइस हुआ कि इस व्यक्ति के एंदर की मैं मैं खतम हो गई है, यह एक्ति खुद म यह किसी से मतलब आपी हो, जिस पे यह निर्भर होना चाहते हैं, जिसके बोलते हैं बाहों में दो मिनटी रहे कर ऐसा लएक बोलते हैं, सिफ रोना नहीं चाहते हैं, आपके पार्टनर जो हैं, वो किसी के बस बस बैट कर एक पीस ओफ माइंड फील करना चाहते हैं, फील करन हुआ है जो कि उनको ऐसा लगारेगी वह अपने लिए जी नहीं रहे, वह अपनी खुशियां देखी नहीं रहे, अपने आपको खुश रखी नहीं पाते पीस of मैंड ही नहीं, ऐसा भी क्रहें जैसे कि बहुत सारे दोस्तों या बहुत सारे लोगों के साथ उठते बैटते जरूर हो, हो सकता है ट्रावल कर रहे हैं या कही जा रहे हैं, पर वो happiness इनको feeling नहीं हो रहे हैं, इनको इसले लग रहे हैं कि बस बैटने के लिए बैटना पड़ रहा है, जो ऐसा दिख रहा है कि इनकों पर हावी हैं, जिनके कारण भी यह बहुत जादा खुद को अकेला और low feel कर रहे हैं, वो सकता है कि या तो इनके पास अलड़ी कोई baby है, इसले मुझे motherly nature दिख रहा है, हो सकता है इनकी wife या इनकी girlfriend या इनकी mother या इनकी baby है कोई इस तरीके के energy, लेकिन इस एक lady की energy इनके उपर बहुत हावी है, बहुत जादा जिसके कारण भी यह खुद को बहुत अकेला feel कर रहे हैं, क्योंकि उनजार से उनको emotional support नहीं मिल रहा है, यह खुद को काफी साथ ऐसा फील कर रहे हैं, एक अजीब सी anxiety और stress यह काफियत तक फील करते हैं, क्योंकि यह वहाँ support expect कर रहे हैं, और वहाँ उनको support नहीं मिल रहे हैं, तो उनको कहाँ याद आ रहा है, मा की मा नानी आ नानी, यानि कि आप लोग याद आ रहे हो तो गहीं न कहीं, इनको आपका ध्यान आने लगता है लेकिन जब जब चुनाओ का time आता है न, यानि जब इनको चुनना होता है, तो यह इसी मा आता और इसी मुलब में गाली ने देने वाली थी, दोंट वरी मैं कोई गाली मैंने इतना स्लो बोल दिया थे कुछ और ही सोचागा नहीं इसी मा वाली एनरजी को जादा चुनते जब जब कठनाई आती है या कोई option चुनने की बारी आती है चाहे आप जो है लग इस सरीगे के एनरजी जहां पे आप जो है समुंदर पे डूब आपको डूबने देते हैं और वहां जाके उसको बचाते है तो जब-जब कठनाई आती है तो डेफिनिटली उनको वह पहले लगते है लेकिन जब आपकी लेक होलते है कि अकेला पन आता है जब बहुत जाब ही मोश्टली लोग फिल करते तो उनको आपका ध्यान आता है त साजिटेरियस भी है कुछ लोगों के लिए धनू एनरजी है और वाटर साइंग मुझे जादा है रिफ्लेक्टिव है कैंसर कॉर्पियो पाइसे जादा एनरजी है ठीक है मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टर जो है बहुत जादा बदलते है पल-पल में स्विच इनरजी में पल-पल में बदल जाते हैं आपके पार्टर इस तरीके की एनरजी है मुझे ऐसा दिखाए दे रहे है इस वक्त इनके जीवन में इतना अंधेरा आचुका है जहां पर यह अंधेरा महसूस कर रहे हैं दिखो मैं बता देते हूं इनकी लाइफ में कुछ भी प् इनरजी है जहां पर वो कुछ और ही विजन देख रहे हैं जबकि असलियत में सब कुछ आसपास एकदम भला चंगा है सब कुछ बड़ी है लेकिन उतना जब इमोचनल या माइंड हमारा गुमा हो रहता है न तो हमें पता नहीं क्यों बिना वाजाई सब चीजे नेगिटि इसलिए है कि ये व्यक्ति आप अपने इनके जीवन में इसलिए इनको लग रहे है कि आप इनके जीवन में मिसिंग हो इसके कारण ही इनके जिंदगी में स्नेक्स काफी बढ़ गए हैं पीट पे चुरे गोपने वाले लोग बढ़ गए हैं इनको सेल्फिश लोग मिलने ल मिल रहें औहीं मिल रहें यह आछी अचे जरे केरगे नहीं मिल रहें सब को अपने अपनी पड़ियों और जिससे सबसे ज़्यादा हैं की पड़ी रहती थी भाई सहाब वो उन oke बहुत अच्छा हैi realization जरूरी है बहुत अच्या तो कई ना कई आपके partner काफी लंबे समय से सोच रहे हैं अपनी जिंदगी में कुछ बड़े लेवल के बदलाव लाने के लिए बहुत बड़े लेवल के सोच तो बहुत रहे करने की बारी जब आती है तो पता नहीं क्यों टाटाइप फिस हो जाती है आपके partner की पता नहीं क्यों यहाल हो जाता है देदी ऐसा लग रहा है जासे कि हमारे partner से आप मिलकर आए हो पूरी खुनस निकाली है आप से भाई अरे क्या करू हो यार सेरियसली हो एनरजी मिल रही तो मैं क्या बोलू आपके partner किते लंबे समय से ऐसा दिखाई दे रहे हैं सोच रहे हैं कि वो किसी को cut out करना चाते हैं अमने जीवन से सबोटाज करना चाते हैं सबोटाज लेकिन किसको करके बटे हैं निकाला किसको है आपको यह कुछ उल्टी तरीकी की इंसान को ढूंडा है आपने और कुछ आपके partner जहां से निकलने के बारे में 50 बार कुछ चुके हैं पूरे दिन में कई बार सोचते हैं कि अब ने सब कुछ बदल दूगा मैं सब कुछ छोड़ चाड़कर इस बंदी या बंदे को अपनाओंगा बट क्या होता है रास्ता जैसे जैसे शाम ड़ती है इस बंड़न रास्ता ही भूल जाना है उसके बाद फिर वापस से ले जाते है और उसके बाद फिर हाइगोडा शुरू कर देते हैं अरे मेरी जिन्दगी यह शुरू हो जाता है उनका तो भाई एकदम मस्त वाला एपिक बंदा या बंदी चुनी है आपने जो एकदम गजनी है जिनको टै जितने यह स्मार्ट आपको दिखते हैं जितने ब्रिलियंट या इंटेलीजन यह आपको दिखते हैं कसम से बोलू असल भाषा में अगर सही सी कहा जाए तो उतने यह गड़गोबर है वल्लब उतना ही इनका दिमाग अपने लेवल का है आप इनको जितना बोलोगे कि ची होती है तो कई ना कई आपके पार्टनर ओके जो लोग भी यह बात नहीं जाते हैं लेट मी जस्ट एक्स्प्लें ने सो सकता है कि कुछ न्यू व्यूवर्स इस चैनल पर आये हैं नहीं नहीं स्वागत है आप सभी का अगर जे लोग म्यू हैं मैं बता दू कि मैं जो हमारे साथ बोलते हैं जो भी बॉन ऑन बॉटम यह होता है उसको लगी जाती है ठीक है तो कईना कई आपके पार्टनर जो है किसी को सबोटाच करके आपके पास आने के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि वहां उस एनरजी में उस रिष्टे में उन्हें रेड फ्लैक्स य आप पूरी तरह से इंविटेशन दे रहे होगी, आजाओ, आजाओ, मैं यह खड़ी हूँ, खाम, तो कई न कई है, उनको यह पता नहीं है, कि जब तक यह हरा जंडा मलब आपने पकट रखा है, इनको यह पता नहीं यहा ज्यादा नतिजार करवाया हु, तो यह झढ़ा नल हमलसा लाल स्क्राइशन देखान, कि तरह कि किने आप की तरह करें आपक सोस्क्राइब रहे हैं, और वहाँ हैं, क्या आपको बहुत है , कि साफ सुंग गया क्या तुमको तुम लेंगवेज अब इनको साफ सुंग यह वहीं रुखे हुए कि action लेना है action लेना है अरे यार मुझे ना action लेना था आज तुम्हें रिष्टा तोड़ना ही चाहता था आज मैं इस अब छोड़ कर आना चाहता लेकिन यार यह यार नहीं आ रहा कि करते कैसे यह मुझे idea नहीं है कि करना क्या है ठीक है तो आपके partner जो है वो बहुत जादा आपको miss कर रहे हैं आपको बहुत stop भी कर रहे हैं और आपकी पुरानी-पुरानी memories को याद कर रहे हैं और लोगों को भर-भर के गालिया दे रहे अपने अगल-बगल में भर-भर के like complaints nature शुरू हो चुका है कि यह क्यों है मेरी जिन्दगी में यह क्यों है मेरी जिन्दगी में यह भी साप है यह भी गिरगेड है सरीके की energy है लेकिन फिर भी जैसे ही आपकी तरफ आना चाहते भाई सहाब गजनी हो जाते हैं गजनी वो कान सा आना था बहका मैं बहका मैं की इसी अवाद फतन नहीं है एरे दीदी बांग का यह लगते है युनिवर्स मझे बताए आउटकम क्या है इस व्यक्ति का कहना क्या चाहते हो बताओ मुझे आउटकम क्या है अरे भाई सहाब यह व्यक्ति भाई यह कहां से लाए हो इसको ठाकर यह अबिशा कंफ्यूस क्यों रहते मैं पताए मैंने बहुत रेयर वो एडर्जी पाई है जहां पर आपके पार्टर जो है मुझे ऐसे दिखाए कि अब आक्शन लेंगे भाई अभी अब भी तो कुछ आपके दिखाएंगे लेकिन वहीं पर ना यह उल्जन में confused और ऐसी energy जैसे कि बुलते हैं दो साल के बच्चे जिसको सही गलत का मालूम ही नहीं है इस तरीके की बेवकूफ ही वाली energy आपके बटना अभी भी confused है भाई उल्जा हुए है इतना सा बोने के बाद भी अभी तक confused है अभी तक मैं कहां हूं मैं कहां कर रहा हूं मेरा नाम क्या है वाली energy है जहां पर यह उल्जे हुए जहां पर यह पासा मजे भी पा रहे है इंको exactly अपनी जीवन में क्या चाहिए यह कोई calculation कर रहे है यह calculation तक पहुंची नहीं पा रहे मुझे मताए भाई universe इसकी obstacle क्या है क्या दिक्कत है यह बंदे की आता क्यों नहीं इसके सर पे कितनी डंडे मारने पड़ेंगे जो यह आएगा वह दो को डंडा लेके घूस जाओ घूस जाओ घूस चुरू करो जान करना कंबल के अंदर कोई third party ना हो पिट पिट आ जाएगी यह बगवान दी कि बहुत comedy करते सब्सक्राइब करते हैं इसका प्रोसेस कौन फॉलो करता है प्रोसेस फॉलो करो ठीक तरीके से अब यह मत बोल ना दीदी सारेंडर तो हमने हमने तो इन्हार आपते हैं तो तुम कुछ करी नहीं कि अब बनदा जो बैठा है जो तपस्या पे बैठा है उसके लिए मेन का बनना बढ़ेगा ठीक है अभी तक अगर तुम्हारे अंदर रांसफोर्मिशन नहीं हुई तो इस गुजरना शुरू करो थोड़ी सी बोड़ और इस तरह ये भारी स्टेटस भाई सहाप की बंदा जो ये बंदी है पगला जाए कि तुम्हारे विना उसको लगे कि तुम सर्वाइफ कैसे कर गए बंदा बदलेगा ठीक है तुम चले देश को बदलेगा तुम से और कुछ नहीं होना तुम पिचरों से इंस्पायर होने वाले आईपेस बनेंगे चलो भाई ये थी आपकी रीडिंग भाई रीडिंग पसा नाई मस्त वाला लाइक जरूर चिपकाओ अब आपके पार्टमर के बस लाक्स मेर देख लेते हैं मैसेज गाना नहीं आओंगी आज मैं ठीक है अल्रडी बहुत का चुकी हूं यूनिवर्स हो बता है क्या मैसेज देना चाहेंगे मेरे विवर्स को नगी पार्टमर की तरफ से इसको अचादी भी करनी है आपसे यह मैरेश सोचता है आपके साथ इसकी इसकी इम्मात इतनी मजाल कहा से आती है अली रह आली आता तुजी बारी आली यह बहुत जल्दी आपका टर्न शुरू हो चुका है ब मुझे बाद बाद ट्रिपल बन भी दिख रहा है तो हो सकता है कि आपके जीवन में या तो कोई अच्छा प्रपोजल आने वाला है या न्यू बिग्निंग या कोई अच्छा ओफर I am going to give your surprise soon बहुत जल्दी आपको एक surprise देने वाले यतने surprises इनके surprises कम इनके shock ज्यादा होते हैं यह सरकते हैं जैसे shock ज्यादा देते हैं जब देते हैं जब देंको tension देते हैं यह थी आप लोगों को ग्रीडिग पसें आए मसमाला लाइक चिपकर शेयर करो subscribe करो और सके लावाध है और सारा प्यार दो बाकी सारी चीज़े जो है वीडियो पे reflect कर रहे हैं वीडियो पे देख लो चेक आउट कर लो या तो नीजे description box में चेक आउट कर लो तुमको सारी details मिल जाएंगे नए channel की healing के channel की एक और the divine terror का channel है bracelets की और personal reading के लिए भी जो number है वो whatsapp number है महरवानी करके call मत करो बहुत लोग सुनते नहीं हो सिर्फ call करने लगते हो call मत करो call सिजा ब्लॉक्स में चला जाता है समस्ते हो यह कुछ नहीं ठीक है सिर्फ में whatsapp करो whatsapp जैसे करोगे आपको मेरी टीम जो है answer देगी मेरी टीम बहुत ही smart है बहुत जल्दी answer देती है लेकिन अगर booking बन रहती है तो आप पूरा-पूरा दिन message करते रहे जाओ कोई जवाब नहीं द हुआ